ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इससे पहले का अध्याय सुनने के लिए और कमेंट्स करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आज सुनिए आगे की कथा। शौनक आदि अट्ठासी हजार ऋषियों ने श्री सूत जी से पूछा कि हे सूत जी, हे महाभाग, हे बोलने वालों में श्रेष्ठ, पुरुषोत्तम के सेवन से राजा दृढ़धन्वा शोभन राज्य पुत्र आदि तथा पतिव्रता स्त्री को किस प्रकार प्राप्त किया और योगियों को भी दुर्लभ भगवान के लोक को किस तरह प्राप्त हुआ? हे तात, आपके मुख कमल से बार बार कथासार सुनने वाले हम लोगों को अमृत पान करने वालों के समान कथामृत पान से तृप्ति ही नहीं होती। इसी कारण से इस पुरातन इतिहास को विस्तार पूर्वक कहिए। हमारे भाग्य के बल से ही श्री ब्रह्मा जी ने आपके दर्शन हमें कराए हैं। तब श्री सूत जी कहने लगे, हे विप्र लोगों, सनातन मुनि नारायण ने इस पुरातन इतिहास को नारद जी के सम्मुख कहा है। वही इतिहास इस समय मैं आप लोगों से कहता हूँ। मैंने जैसा गुरु के मुख से राजा दृढ़धन्वा का पापनाशक चरित्र पढ़ा है, उसको सब मुनि अब ध्यानपूर्वक सुनिए। श्री नारायण बोले, हे ब्राह्मण, हे नारद सुनिए। मैं पवित्र करने वाली गंगा जी के समान राजा दृढ़धन्वा की सुंदर तथा प्राचीन कथा कहूँगा। अब आप सभी मन लगाकर सुनिए। है है देश का रक्षक श्रीमान बुद्धिमान तथा सत्य पराक्रमी चित्रधर्मा नाम का एक राजा था। उसको दृढ़धन्वा नाम से प्रसिद्ध, अति तेजस्वी, सभी गुणों से संपन्न, सत्य बोलने वाला, धर्मात्मा और पवित्र आचरण वाला पुत्र प्राप्त हुआ। कान तक लंबे नेत्र वाला, चौड़ी छाती वाला, बड़ी भुजाओं वाला, महातेजस्वी वह राजा दृढ़धन्वा प्रशस्त गुण समूहों के साथ बढ़ता गया। वह चतुर राजा दृढ़धन्वा प्रसन्नता के साथ गुरु के मुख से एक बार कहने मात्र से ही पहले में पढ़े हुए के समान व्याकरण आदि छह अंगों के चार वेदों का अध्ययन कर, गुरु को दक्षिणा देकर और विधिपूर्वक उनकी पूजा कर बुद्धिमान राजा गुरु की आज्ञा से पिता चित्रधर्मा के पुर को गया। अपने नगर में वास करने वाले प्रजा वर्ग के नेत्रों को आनंदित करता हुआ जिस पुत्र को देखकर राजा चित्रधर्मा भी अत्यंत हर्ष को प्राप्त होता था। पुत्र जवान हो, संपूर्ण धर्म को जानने वाला हो और प्रजा पालन में समर्थ हो, इससे बढ़कर सार शून्य इस संसार में और है क्या? अर्थात कुछ भी नहीं। अब मैं दो भुजा वाले मुरली अर्थात वंशी को धारण करने वाले, प्रसन्न मुख वाले, शांत तथा भक्तों को अभय देने वाले भगवान श्री कृष्ण की आराधना करता हूँ। जिस तरह ध्रुव, अम्बरीश, शरधाती, ययाति, प्रमुख राजा और शिवी, रंतिदेव, शशबिंदु, भागीरथ, भीष्म, विदुर, दुष्यंत और भरत, पृथु, उत्तानपाद, प्रहलाद, विभीषण ये सभी राजा तथा और अन्य राजा लोग भी अनेकों लोगों को त्याग कर इस अनित्य शरीर से पुरुषोत्तम भगवान का आराधना कर नित्य विष्णु पद को चले गए। उसी तरह पत्नी, मकान, पुत्र आदि में स्नेहमय बंधन को तोड़कर वन में जाकर हरि का सेवन करना भी हमारा कर्तव्य है। ऐसा मन में निश्चय कर समर्थ राजा दृढ़धन्वा को राज्य का भार देकर स्वयं विरक्त होकर शीघ्र ही पुलह ऋषि के आश्रम को चला गया। वहां जाकर सभी कामनाओं से निष्प्रह हो और भोजन का त्याग कर हर समय मन से श्री कृष्ण चंद्र का स्मरण करता हुआ वह कठिन तप करने लगा। कुछ समय तक तप करके वह राजा चित्रवर्मा हरि भगवान के परम धाम को चला गया। राजा दृढ़धन्वा ने भी अपने पिता की वैष्णवी गति को सुना। उस समय पिता के परम धाम गमन से हर्ष और वियोग से होने वाले शोकयुक्त राजा दृढ़धन्वा पितृभक्ति से विद्वानों के वचनों में स्थित होकर पारलौकिक क्रिया को करने लगा। नीतिशास्त्र में चतुर राजा दृढ़धन्वा अत्यंत शोभित पवित्र पुष्करावर्तक नगर में राज्य करने लगा। अच्छे स्वभाव वाली विदर्भ राज की कन्या उसकी स्त्री गुण सुंदरी नाम की थी। पृथ्वी पर रूप में उसके समान दूसरी कोई स्त्री नहीं थी। उस गुण सुंदरी ने सुंदर, चतुर, शुभ आचरण वाले चार पुत्रों को जन्म दिया और संपूर्ण लक्षणों से युक्त चारुमती नामक कन्या को भी जन्म दिया। चित्रवाक, चित्रवह, मणिमान और चित्रकुंडल नाम वाले वे सब बड़े मानी, शूर, अपने अपने नाम से अलग अलग विख्यात होने लगे। राजा दृढ़धन्वा सर्वगुणी, प्रसिद्ध, शांत, दांत, दृढ़ प्रतिज्ञ, रूपवान, गुणवान, वीर, श्रीमान, स्वभाव से सुंदर, चार वेद और व्याकरण आदि छह अंगों को जानने वाला, वाक चतुर, धनुर्विद्या में निपुण, अरिषड वर्ग अर्थात काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद और मात्स्य को जीतने वाला और शत्रु समुदाय का नाश करने वाला, क्षमा में पृथ्वी के समान, गंभीरता में समुद्र के समान, समता में पितामह ब्रह्मा जी के समान, प्रसन्नता में शंकर जी के समान, एक पत्नी व्रत अर्थात एक ही स्त्री से विवाह करने का व्रत उसको करने वाले दूसरे श्री रामचंद्र जी के समान, अत्यंत उग्र पराक्रमशाली दूसरे कार्तवीर अर्थात सहस्त्रार्जुन के समान था।
नारायण बोले, एक समय रात में सोते हुए उस राजा दृढ़धनवा को चिंता हुई कि अहो, ये संपत्ति किस महान पुण्य के कारण हमें प्राप्त हुई है। न तो मैंने तप किया, न तो दान दिया, न कहीं पर कुछ हवन आदि ही किया। मैं अपने इस भाग्योदय का और इस संपत्ति का कारण किससे पूछूं? इस प्रकार चिंता करते ही राजा दृढ़धनवा की रात बीत गई। प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठकर विधिपूर्वक स्नान कर, उदय को प्राप्त सूर्य नारायण की उपासना कर, भगवान की कला की पूजा कर, अर्थात देव मंदिरों में जाकर देवता का पूजन कर, ब्राह्मणों को दान देकर तथा नमस्कार करके घोड़े पर सवार हो गया। उसके बाद शिकार खेलने की इच्छा से वह वन को गया। वहां पर उसने बहुत सारे हिरन, सुअर, सिंह और चवरी गाय का शिकार किया। उसी समय राजा दृढ़ धनवा के बाण से घायल होकर कोई हिरन बाण सहित एक वन से दूसरे वन को चला गया। रक्त गिरे हुए मार्ग से राजा भी उस हिरन के पीछे पीछे गया, लेकिन हिरन कहीं झाड़ी में छुप गया और राजा उस वन में उसे खोजता ही रह गया, लेकिन हिरन उसे नहीं मिला। प्यास से व्याकुल उस राजा ने समुद्र के समान एक तालाब को देखा और वहां जल्दी से जाकर और पानी पीकर एक किनारे पर चला आया। वहीं पर उसने घनी छाया वाले एक विशाल वट वृक्ष को देखा। उस वृक्ष की जटा में घोड़े को बांधकर राजा वहीं विश्राम करने बैठ गया। उसी समय वहां पर कोई एक परम सुंदर सुग्गा राजा को मोहित करने वाली तुलना रहित मनुष्यवाणी को बोलता हुआ आया। सुग्गा अर्थात तोता। केवल राजा को बैठे देख वह उसको संबोधित करता हुआ एक ही श्लोक को बार बार पढ़ने लगा कि इस पृथ्वी पर विद्यमान अतुल सुख को देखकर तू आत्मा का चिंतन नहीं करता है तो इस संसार के पार को भला कैसे जाएगा। वह सुग्गा राजा के सामने बार बार इस बात को दोहराने लगा। राजा उसके वचनों को सुनकर प्रसन्न हुआ और उस पर मोहित हो गया कि इस शुक पक्षी ने दुख से जानने योग्य सार भरे हुए नारियल फल के समान अगम्य एक ही श्लोक को बार बार पढ़ते हुए क्या कहा। क्या यह कृष्ण द्वैपायन अर्थात वेद व्यास जी के श्रेष्ठ पुत्र शुकदेव जी तो नहीं है, जो कि श्री कृष्ण चंद्र के सेवक मुझको मूढ़ और संसार सागर में डूबा हुआ देखकर राजा परीक्षित के समान कृपा कर उद्धार करने की इच्छा से मेरे पास आए हैं। इस तरह चिंता करते हुए राजा दृढ़धन्वा की सेना पास आ गई। शुक पक्षी राजा को उपदेश देकर स्वयं अंतर्ध्यान हो गया। उस शुक पक्षी के वचन को याद करता हुआ राजा अपने पुर में आकर बुलाने पर भी नहीं बोला और निद्रा रहित होकर उसने अब भोजन को भी त्याग दिया था। तब एकांत में आकर उसकी रानी ने एक दिन राजा से पूछा। गुण सुंदरी कहने लगी, हे पुरुषों में श्रेष्ठ, ये मन में मलिनता क्यों हो गई? हे राजन, हे पृथ्वी के रक्षक, उठिए उठिए, भोगों को भोगिए और वचन बोलिए।
देवताओं से भी दुख से जानने योग्य उस शुक पक्षी के सत्यवचनों को याद करता हुआ और रानी गुणसुंदरी के प्रार्थना करने पर भी राजा दृढ़धन्वा कुछ नहीं बोला। पति के दुख से अत्यंत पीड़ित होकर वह रानी भी लंबी लंबी सांस लेकर अपने पति की चिंता के किसी कारण को जान ही नहीं सकी। इस प्रकार चिंता में मगन राजा का कितना ही समय बीत गया, लेकिन संदेह सागर से पार करने वाला कोई भी कारण वह नहीं देख पाई। नारद जी बोले, हे मुने, इस तरह चिंता करते हुए पृथ्वीपति राजा दृढ़धन्वा का क्या हुआ सो आप कहिए, क्योंकि हे मुने, निर्मल वैष्णव चरित्र थोड़ा भी यदि सुना जाए तो सभी पापों का नाश हो जाता है। तब नारद मुनि के पूछने पर नारायण जी ने जो कुछ भी कहा उसका वृतांत आप सभी अगले अध्याय में जरूर सुनिएगा। और अगर हो सके तो प्लीज़ हर बार कथा सुनने के बाद वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें कि आज का अध्याय आपको कैसा लगा।